Hello guys, I hope you all are well. Welcome to our data science playlist. We are thankful that you are interested in viewing our videos. ज्यादा टाइम ना लेते हुए मैं आपको आज इस वीडियो में मार्केट का सबसे ट्रेंडिंग टॉपिक data science को एक स्टोरी के साथ पढ़ाने जा रहा हूं। पर आगे जाने से पहले हमारे चैनल Gate Smashers को Subscribe करना ना भूलें। I'll start this lecture with the very realistic definition of data science, according to which data science is an interdisciplinary field that uses scientific methods, processes, algorithms, and systems to extract knowledge and insights from structured as well as from unstructured data. Easy words में अगर कहें तो data science एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जो कि अलग अलग फील्ड्स में काम आती है और data science में हम कुछ मैथमेटिकल और साइंटिफिक तरीकों से डेटा में से कुछ ऐसे फैक्ट्स और इंसाइट्स निकालते हैं जो कि देखने या समझने से पता नहीं चलते। सो इस डेफिनेशन को और अच्छे से समझने के लिए I am taking a small example, पर उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि this example is totally fictional. It does not have any connection with the brand names used in the video. We have just tried to relate our example with the real world, for which we have taken such brand names. There is no such relation of this video with these brands, and we also don't want to disgrace anyone. Once there was a person named Rajat. He wants to eat pizza, so he thought to order pizza from his mobile, for which he started dialing the pizza company number and called to the pizza company, where in some amount of time the call gets connected with the pizza company. Pizza store attendant picked the call and said, "Hello sir, Domino's Pizzas welcome you. How may I help you?" Then Rajat says, "Sir, मुझे एक चीज बस पिज्जा ऑर्डर करना है और हाँ, उसमें एक्स्ट्रा चीज जरूर ऐड कर देना। इतने में कॉल अटेंडेंट पूछता है, sir, I want to verify your mobile number, so can you kindly repeat your mobile number once? And as Mr. Rajat told the mobile number, call attendant entered the mobile number in the software और कुछ ही सेकंड में उसको मिस्टर रजत का सारा डेटा असेस हो जाता है। कॉल अटेंडेंट रजत को पुराने डेटा को देखकर कहता है, सर आप बुरा ना माने पर आप चीज बस पिज्जा की जगह कोई वेजी पिज्जा खाइए। इस पे रजत गुस्से में पूछता है, क्यों क्यों नहीं खा सकता मैं अपना फेवरेट चीज बस पिज्जा? तब पिज्जा पर्सन कहता है, सर आपकी मेडिकल हिस्ट्री देखकर यह पता लग रहा है कि आपको कोलेस्ट्रॉल प्रॉब्लम है और कुछ दिनों से आपकी कोलेस्ट्रॉल काफी हाई है, सो इस वजह से मैं आपको वेजी पिज्जा रिकमेंड कर रहा हूं। फिर रजत बोलता है, ओह बट मैं तो अपनी दवाइयां रेगुलरली ले रहा हूं। तब पिज्जा पर्सन रजत को कहता है, सर आपके फार्मेसी डेटा को देखकर यह पता लग रहा है कि आपने 12 टैबलेट्स का एक पैक लिया था और वो भी इस महीने की 11 तारीख को खत्म हो चुका है और आज 23 तारीख है। So it means you haven't taken your medicine from last 11 days. अब यह सुनकर रजत गुस्से में चिल्लाता है, अरे भाई तुम्हें क्या चिंता हो रही है, मैंने जो मेडिसिन का पैक 11 के बाद लिया उसका कोई डिजिटल बिल नहीं बनवाया, सो प्लीज मेरा पिज्जा ऑर्डर बुक करो और फालतू ज्ञान मत दो। अब फिर से पिज्जा पर्सन कहता है, सर बट आपके डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड के स्वाइप स्टेटस बताते हैं कि आपने पिछले 2 महीने में किसी भी फार्मेसी शॉप पर कार्ड स्वाइप ही नहीं करवाया। तब रजत गुस्से में बोलता है, हाँ तो ठीक है ना, मैंने दवाई कैश ले ली थी। पिज्जा पर्सन फिर कहता है, सर बट आपके बैंक ट्रांजैक्शन स्टेटस ये बताते हैं कि पिछले 1 महीने से आपने कोई भी अमाउंट अपने बैंक से विड्रॉ ही नहीं करवाया। अब रजत का गुस्सा 7वें आसमान पर पहुंच जाता है और वो कहता है, अरे तुझे क्या, मेरे पास और भी सोर्सेज हैं कैश के। इस पर पिज्जा पर्सन कहता है, बट आपके पैन स्टेटस ये शो करता है कि आपके पास बस एक ही सोर्स ऑफ इनकम है और वो भी आपके बैंक में क्रेडिट होता है in the form of your salary, और आपके पास कोई और सोर्स ऑफ इनकम नहीं है। अब रजत आग बबूला हो जाता है और फ्रस्ट्रेट होकर गुस्से में कहता है, मैंने बस एक पिज्जा ऑर्डर करना था और तुमने मेरी medical history, pharmacy report, credit card bill, salary account और मेरी इनकम रिकॉर्ड्स भी देख लिए। हद है यार, मैंने नहीं खाना कोई पिज्जा, मैं ये तुम्हारा शहर और ये कंट्री छोड़कर जा रहा हूं बस। और इस पर पिज्जा पर्सन बड़े ही प्यार से कहता है, dear sir I am so sorry, मुझे बताने में बड़ा दुख हो रहा है कि आप ये कंट्री भी नहीं छोड़ सकते क्योंकि आपका पासपोर्ट भी एक्सपायर्ड है। सो ये थी एक स्टोरी जहां आप देख सकते हैं कि सिर्फ एक मोबाइल नंबर जो कि अलग अलग जगह रजिस्टर है, सिर्फ उससे ही काफी तरह के डेटा को इजीली असेस और उससे बहुत सारे इंसाइट्स निकाले जा सकते हैं। So we can say in data science we use various data sets and apply various statistical functions on it to provide better insights, knowledge from that data. So अब मुझे लगता है कि आप सब data science के बारे में समझ चुके हैं और ये भी जान चुके हैं कि data science हमारी लाइफ में कितनी जगह पर काम आती है। हमारी आने वाली वीडियोस में अब हम आपको ये कंसेप्ट्स पढ़ाएंगे और इन्हें इंप्लीमेंट करना भी सिखाएंगे, वो भी रियल वर्ल्ड डेटा के साथ। सो जिन्हें ये वीडियो अच्छी लगी वो प्लीज लाइक बटन जरूर दबाएं और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। And those who don't like this video, kindly comment your suggestions to us. We would surely try to reach up to your expectations. But don't forget to subscribe our channel. Thanks, stay safe and take care.